सनातत हिंदु धर्म में सुक्रवार का दिन लच्मी और वैवव विलास का दिन माना जाता है आज के दिन मा लच्मी को प्रतंद करने के लिए कुछ टुटके भी किये जाते हैं आज हम आपको कुछ टुटकों के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे बहुत सहराधन आपके पास आ सकता है तो चलिए जानते हैं ये कौन कौन से टुटके अजमाय जा सकते हैं कहते हैं घर में किसी भी समय लच्मी जी आ सकती है लेकिन साम का समय ऐसा होता है जिस समय लच्मी जी का आना संभव होता है इसलिए साम के समय सारे घर की लाइटे जला कर पूरे घर में रोसनी कर देना चाहिए कहा जाता है कि मा लक्षमी के समझ मोगरे का इत्र अर्पित करना चाहिए और इति और काम सुक के लिए गुलाब का इत्र चढ़ाना चाहिए इसे के साथ देवी लचमी के सामने केवडे का इत्र अरपित करने से मानसिक सांथ की प्राप्ती होती है कहा जाता है सुक्रवार के दिन सुबह के समय गौव माता को ताजी रोटी खिलाना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से माल लच्मी प्रसंद होगी और आप पर सदेव अपनी कृपा बनाये रखेगी कहते हैं घर में सुच्छता का जरूर ध्यान दे क्योंकि इससे माता लच्मी जरूर प्रसंद होती है और साथ ही कभी साम के समय घर में जहाड़ू न लगाएं इससे घर की लच्मी बाहर चली जाती है कहा जाता है सुक्रवार के दिन उस जगह जाए जहां मोर नित्व करते हैं और उसके बाद वहां की मिट्टी लाकर एक लाल रंग के कपड़े में बाध कर पवित्र जगह रख दे और उसकी रोज पूजा करे इससे जो है धन लाग की प्राप्ती होती है अगर आपको हमारी दी गई जानकारी प्रसंद आई हो तो बड़े को लाइक कीजेगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा